जय माता दी दोस्तों, वृषभ राशि के सभी जातकों को 25 जनवरी दिन गुरुवार किस प्रकार का दिन होगा? बड़ी पूर्णिमा पर बन रहे गुरु पुष्य योग विष्णु भगवान का सबसे बड़ा योग माना जाता है और अमृत सिद्धि योग के साथ कई अन्य तीन अचानक बड़ी खुशखबरी देकर जाएंगे। ये 25 जनवरी का दिन पर क्या तिथि बनेगी, कौन से नक्षत्र बनेंगे, कौन से चार महत्वपूर्ण योग हैं, हम सभी डिस्कस करेंगे। इस वीडियो के अंत तक बने रहे। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दैनिक राशिफल आपको वृषभ राशि का हर रोज मिलता है। कल देखिए 25 जनवरी को दिन गुरुवार, जो कि हरि नारायण विष्णु और गुरु बृहस्पति को समर्पित दिन माना जाता है। इस दिन चंद्रमा जो है वो पूरा दिन कर्क राशि में संचरण करने वाले हैं। इस दिन बन रहा है विष्णु भगवान का सबसे बड़ा योग गुरु पुष्य योग महायोग, जिसका शुभ संयोग वृषभ राशि के जातकों को पोह मास के शुक्ल पक्ष की बड़ी पूर्णिमा को लाभ जरूर देकर जाएगा। इस तिथि को पौष पूर्णिमा के नाम से भी जाना जाता है और पौष पूर्णिमा के दिन गुरु पुष्य योग का महायोग बनने से जीवन में भौतिक सुखों की वृद्धि होती है। अमृत सिद्धि योग, रवि योग, पुष्य नक्षत्र का शुभ संयोग बनने से जीवन खासम खास हो जाता है। यहाँ पर प्रीति योग बनने से जीवन में प्रेम बढ़ता है। अमृत योग बनने से जीवन में शुद्धता बढ़ती है, संस्कार बढ़ते हैं, धार्मिक आचरण होता है। और वहीं रवि योग के बढ़ने से पिता पुत्र का सहयोग मिलता है, संपत्ति वाहन इत्यादि का सुख मिलता है। और गुरु पुष्य योग के बनने से जीवन में सुख सौभाग्य और भौतिक वस्तुओं की वृद्धि होती है। दोस्तों, ऐसे में जीवन 25 जनवरी का दिन सभी मायनों में बेहद खास से भी खासम रहने वाला है आप लोगों के लिए। चलिए जानते हैं बिना देरी के। देखिए 25 जनवरी का दिन बेहद अच्छा रहेगा वृषभ राशि के जातकों के लिए। आपके कार्य क्षेत्र की बात करूं, कार्यस्थल की बात करूं, चाहे आप नौकरी पेशा हैं या बिजनेसमैन है या खुद की दुकान है, कुछ भी है, आप तरक्की होनी तय है दोस्तों आपकी। इस राशि की जो महिलाएं हैं वो नए कपड़े या घर का कुछ सामान खरीदने के लिए शॉपिंग कर पर जाने सकती हैं। आज दोस्तों की मदद से कोई जरूरी काम पूरा हो जाएगा। कई तरह के रोचक विचार योजनाएं आज आपके मन में आएंगी। आज के दिन यात्रा करते हुए सामान और पैसों का आपको ध्यान रखना है, यह आपके आज के दिन की सावधानी है दोस्तों। बेरोजगारों को रोजगार के अवसर प्राप्त कराएगा, जीवन में खुशियों का आगमन कराएगा ये योग। इसके साथ ही बड़े बुजुर्गों की सेहत में सुधार होगा और घर में धार्मिक माहौल बना रहेगा। बात करूं इस दिन के उपाय की तो गुरु बृहस्पति जीवन में सुख, सौभाग्य, शिक्षा, ज्ञान और विवाह और प्रेम को बढ़ाते हैं। ऐसे में सभी वृषभ राशि के जातकों के लिए कल का लकी रंग है पीला। पीले वस्त्र धारण करके किसी भी केले के वृक्ष की पूजा कर लीजिए और वहां पर दीपक जलाकर विधिवत तरीके से विष्णु हरि नारायण की पूजा करके वहां पर आप गुड़ और चने की दाल को अर्पित कीजिए और उस दिन आपको पीला अन्न ही खाना है। कल बड़ी पूर्णिमा पर इस प्रकार के आप छोटे-छोटे उपाय करके अपने जीवन को, जीवन में सुख, सौभाग्य, शिक्षा, ज्ञान और धन की वृद्धि करा सकते हैं। जीवन में प्रेम की कमी पूरी हो सकती है। बृहस्पतिवार को केले का सेवन करना निषेध माना जाता है। कमेंट बॉक्स में जय गुरुदेव जरूर लिखिएगा दोस्तों। सच्चे वृषभ।